आखिर कब तक आएंगे रिजल्ट, क्यों नहीं आ रहे हैं रिजल्ट? इस सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर से आप लोगों के बीच में आपका बीआरओ से रिलेटेड रिजल्ट से, बीआरओ के रिजल्ट से रिलेटेड जानकारी लेकर के आप लोगों के बीच में एक बार हाजिर हूँ। दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला था, उस वीडियो में मैंने डेट बताई थी आठ तारीख, सात या आठ तारीख बताई थी, सात से आठ तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन रिजल्ट नहीं आया। आज तारीख हो गई दस, लेकिन ये नहीं कि मैंने रिजल्ट ऐसे ही बता दिया था। मैं आपको बताऊंगा अभी कि कब तक रिजल्ट आएगा। अब मतलब एकदम करेक्ट ही बताऊंगा, उससे आगे तो डेट नहीं जाएगी, उससे पहले ही आएगी। लेकिन मैं तब उससे पहले कि उस बात पे चर्चा कर लें कि आप लोगों के कमेंट देखकर मुझे भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि बार बार किसी का मतलब निराशाजनक हो जाना कि रिजल्ट नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, आप गलत बता रहे हो, गलत बता रहे हो। तो कोई नहीं, मैं अब बता दे रहा हूँ डेट आप लोगों को, क्योंकि देखिए मैं भी वैसे रिजल्ट का डेट नहीं बताया था। हर पिछली बार का रिजल्ट को एनालाइज किया था, कितने दिन में आते हैं रिजल्ट, तो फिर उसी के अकॉर्डिंग मैं बताया था। क्योंकि बीआरओ के साइट पर आप जाकर देखोगे एक भी नोटिफिकेशन नहीं है, कोई भी नोटिफिकेशन बीआरओ नहीं देता है। तो यदि बीआरओ अगर नोटिफिकेशन देता अपना, तो फिर तो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग हम आपको जानकारी दे देते हैं। लेकिन रिजल्ट के बारे में या फिर और कुछ, मतलब एक बार नोटिफिकेशन आता है, फॉर्म आ गया, उसके बाद से डायरेक्ट इसका प्रोसेस होता है। नोटिफिकेशन नहीं आता है कि हम रिजल्ट देंगे, हम अब एग्जाम लेंगे, ये चीज़ें नहीं। जब वो आता है तभी फिर ये होता है कि डायरेक्ट रिजल्ट ही आता है। तो इसकी वजह से हम एकदम आपको ये नहीं कहेंगे कि पंद्रह तारीख को ही आएगा। जैसे अदर अदर चीज़ें होती है, जैसे ग्रुप डी हो गया या फिर कोई भी अदर वैकेंसी ले लो, तो ये बोल देता है, जैसे एनटीपीसी हो गया, बोला है कि पंद्रह जनवरी को हम रिजल्ट देंगे, तो पंद्रह जनवरी को देगा, फिक्स है। पंद्रह को शाम हो सकती है, मे भी हो सकता है सोलह को सुबह, लेकिन पंद्रह को ही डेट दिया है तो पंद्रह से लेट नहीं करेगा। लेकिन आप लोगों में क्या है कि इसमें नोटिफिकेशन नहीं दिया है, तो फिर ये प्रॉब्लम है। तो फिर फिर भी हम इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। लेकिन हाँ, यदि आपके 35 प्लस क्वेश्चन सही हैं तो फिर आप फिजिकल तैयार करिए, नहीं तो क्या पता इस मौके से भी आप हाथ धो बैठे, फिजिकल ना तैयार रहे, तो फिर तैयारी करते रहिए आप अपना, ठीक। हम रिजल्ट पे चर्चा कर रहे हैं आगे चल के, तो ये भी जरूरी है। और जिसका 35 से कम सही है, उनको लग रहा है कि मेरा नहीं हो पाएगा, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा वैकेंसी इसी का आया है, बीआरओ का तीन सौ चौवन पदों पे आई है, उसमें चार पोस्ट हैं। वो जा कर के मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, इस वीडियो के लास्ट में उस वीडियो का मैं दे दूंगा लिंक, उस स्क्रीन पे आप लोग क्या आएगा वो वीडियो देख लीजिएगा और फॉर्म जरूर भरिएगा। मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि फॉर्म जरूर भरिएगा, क्योंकि आप लोगों ने एक बार बैठ चुका है एग्जाम एग्जाम में, फिर बैठेंगे फिर वही माहौल होगा, तो आप लोग औरों से अच्छा कर सकते हैं। तो देखिए इसके रिजल्ट के बारे में अब मैं कहूँ तो अब गणनाएँ तो हमारी फेल हो गई है पिछले के अकॉर्डिंग, लेकिन फिर भी अगर बात की जाए तो ये मान के चलिए कि आप 20 दिसंबर अगर मैक्सिमम जा रहा है तो 25 दिसंबर, मतलब दिसंबर में आना इसका रिजल्ट तय है। तो मान के चलिए 25 दिसंबर, 25 दिसंबर तक लगभग 99% सत्य है कि रिजल्ट इसका आ जाना चाहिए। देखिए अब फिर आप लोग कब वीडियो देखते हो, किस टाइम वीडियो देखते हो, ये तो मैं नहीं पता कर सकता कि आप 20 तारीख के बाद 25 तारीख के बाद वीडियो देख रहे हो तो फिर तो आप गलत गलत कमेंट करोगे। लेकिन अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ 10 तारीख, तो फिर आप लोगों के रिजल्ट मेरा अनुमान है कि 25 तक तो आ ही जाना चाहिए, इससे ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगली वैकेंसी भी आ गई है, इसका ज्वाइनिंग होगा, फिर तो अगले वैकेंसी का प्रोसेस होगा, ये भी आप लोग समझिए। तो दोस्तों मेरा वीडियो बनाने का बस यही उद्देश्य था कि आप लोग गलत कमेंट ना करें और हर एक चीज़ को अच्छे से समझें, क्योंकि बहुत ही हम लोगों को भी मेहनत करना पड़ता है, क्योंकि हर एक नोटिफिकेशन को बहुत बार बारीकी से पढ़ना, फिर उसका एनालाइज करना। ऐसे हम लोग रिजल्ट, हाँ, ऐसे हम लोग वीडियो नहीं बना देते कि चलो आए और वीडियो बना दिए, तो ऐसे नहीं होता है। हम लोग पूरा एनालिसिस करते हैं कि कब तक आएगा, क्यों आया, क्यों इतना लेट हो रहा है, पिछली बार का कब आया था, कितने दिन में आया था, कोई मतलब उसमें तत्कालीन अवकाश वगैरह, इस तरीके से हर एक चीज़ को देखते हुए फिर यहाँ पे एनालिसिस करके फिर जा कर के आप लोगों को रिजल्ट का डेट बताया जाता है या फिर कोई भी। और यदि दोस्तों आप इस चैनल के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए कंटिन्यू वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर एक नोटिफिकेशन को मैं लाता हूँ, हर एक चीज़ को मैं इसी चैनल पे बताता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।